Hello guys, welcome to Pivot Education Unit. I am Saurabh, your instructor for basic computer course. आज हम लेक्चर वन यानी introduction to computers cover up करेंगे। कोई भी टॉपिक कवर करने से पहले हमें सबसे पहले ये जानना चाहिए कि कंप्यूटर्स कहाँ कहाँ पे इस्तेमाल होता है और Computer की इम्पोर्टेंस क्या है। जैसे कि I think आप सबको पता ही होगा, मैक्सिमम सेक्टर्स आज की डेट में, जैसे कि हमारे पास अगर बैंकिंग सेक्टर है, बैंकिंग सेक्टर में अगर अगर Bank में आप जाते हो, आपको कैश डिपॉजिट कराना है, आपको अपनी पासबुक प्रिंट करानी है, आपको पैसे विड्रॉ करने हैं, तो मीन्स आपका बैंकिंग में भी Computer का इस्तेमाल होता ही होता है। मीन्स बिना Computer के आप बैंकिंग को कंप्लीट नहीं कर सकते। अगर हम देखते हैं सपोज़ और कोई सेक्टर की बात करें, जैसे कि अगर हम देखते हैं कि Railway में जाके आप अपना एक टिकट बुक कराना चाहते हो, तो टिकट बुक कराने के लिए भी आपको, अगर आपको नहीं तो जो टिकट बुक कर रहा है उसको तो Computer का इस्तेमाल करना ही पड़ेगा। अगर हम किसी और सेक्टर की बात करते हैं, जैसे कि हमारे पास हेल्थ सेक्टर है, हेल्थ सेक्टर की बात करें, जैसे कि आपको किसी डॉक्टर का अपॉइंटमेंट लेना है, तो मीन्स आपको अपॉइंटमेंट लेने के लिए भी Computer का इस्तेमाल करना पड़ सकता है। या हम बात करते हैं जैसे कि अगर आपको कोई ट्रेडिंग करनी है, या आपको जैसे सपोज़ अभी हम एजुकेशन ही ले रहे हैं, मीन्स हम पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन हम किसका इस्तेमाल कर रहे हैं, Computer का इस्तेमाल कर रहे हैं, राइट। मीन्स हर एक सेक्टर में, चाहे वो बैंकिंग हो, चाहे वो हमारा Railway हो, चाहे हमारा हेल्थ डिपार्टमेंट हो, चाहे हमारा ट्रेडिंग हो, चाहे हमारा एजुकेशन हो, मीन्स डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स में Computer का इस्तेमाल किसी न किसी रूप में पाया ही जाएगा। तो हम आज इसी चीज़ को मीन्स कवर अप करने वाले हैं, that is computers. सबसे पहला टॉपिक हमारा इसमें क्या है, Introduction to Computers. चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला टॉप हम देखते हैं कि आज हम कौन-कौन से topics इसमें कवर करने वाले हैं। जो हमारे पास बेसिक तीन topics रहेंगे आज के लेक्चर में, that is what is computer, principle of computers and component of computers. Means computer की डेफिनेशन हम इसमें कवर करेंगे, Computer क्या है और उसकी डेफिनेशन, उसका सिद्धांत क्या है, Computer किस किस सिद्धांतों पे काम करता है एंड Computer किस किस पार्ट से मिलके बना है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले टॉपिक हम देखते हैं कि Computer क्या है। जब भी हम देखते हैं, सबसे पहले डेफिनेशन पे बात करते हैं। Computer क्या है? Computer is an electronic device जिसमें हमारे पास बेसिक बेसिक एक कैबिनेट रहता है, एक हमारे पास माउस रहता है। जो कैबिनेट से हमारे पास एक वायर जाएगी जो कि कीबोर्ड के साथ मिलेगी, मीन्स कैबिनेट से वायर आएगी जो हमारे पास कहाँ पे जाएगी, कीबोर्ड के साथ आएगी। एक वायर आएगी जो हमारे पास माउस के पास आएगी, एक वायर हमारे पास मॉनिटर के पास आएगी।
Computer क्या है, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो कि हमारा कीबोर्ड या माउस से डेटा लेता है। कहाँ पे जाएगा डेटा? सारा का सारा कैबिनेट के पास जाएगा। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, कीबोर्ड या माउस से जो डेटा है वो सारा का सारा डेटा हमारा कहाँ पे जा रहा है, एक कैबिनेट के पास जा रहा है। जो भी हमारा कैबिनेट होता है, कैबिनेट हमेशा पावर सप्लाई किसको करता है, कीबोर्ड को करता है या माउस को करता है, तभी वो हमारा डेटा उसमें फीड कर पाता है। जैसे हमारा डेटा फीड होता है तो कैबिनेट का, सीपीयू का काम बनता है उस डेटा को प्रोसेस करना, राइट। ये डेटा जब प्रोसेस होगा, इस प्रोसेसिंग के बाद ये डेटा हमारा कहाँ पे आएगा, एक आउटपुट डिवाइस में, यानी कि मॉनिटर में आएगा। चलिए एक बार डेफिनेशन पे थोड़ा बात करते हैं। मीन्स Computer क्या है, computer is an electronic device that takes raw data, means that takes raw data as input. जो भी डेटा हम प्रोवाइड कर रहे हैं, जैसे कि हम बात करते हैं, जैसे कि हमारे पास है फाइव प्लस फोर, राइट, तो मीन्स फाइव भी एक डेटा हमारे पास है, फोर भी हमारे पास एक डेटा है। इस दोनों डेटा को मैं अपने Computer पे पास करूँगा, right, with some instruction. Means instruction मतलब कुछ प्रोग्राम। प्रोग्राम हम इसमें क्या बता रहे हैं कि हम इन दोनों को ऐड करके हम इसका आंसर लेना चाहते हैं। अब ऐसा नहीं है कि सिंपल हम हमेशा नंबर्स में ही पास करेंगे, हम चाहते हैं कोई इमेज भेज सकते हैं, इमेज पे कुछ करेक्शन कर सकते हैं, हम चाहते हैं कोई ऑडियो फाइल भेज सकते हैं, हम चाहते हैं तो कोई कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशंस भी भेज सकते हैं। दैट डिपेंड, हमारे यूज़र पे डिपेंड करता है वो किस टाइप का काम करना चाह रहा है। Means computer is an electronic device that takes raw data as input from the user, means in user ही हमेशा डेटा देगा या वो ऑटोमेटिक भी लेता है। Computer उस डेटा को प्रोसेस करेगा अंडर सम इंस्ट्रक्शंस, मीन्स किसी प्रोग्राम के अंतर्गत। बिना प्रोग्राम के Computer किसी भी डेटा को इंस्ट्रक्ट नहीं करता है। जब भी हमारा Computer किसी डेटा को प्रोसेस करेगा, उस डेटा को प्रोसेस करने के बाद ही यहाँ से हमारे पास रिजल्ट आएगा, जो कि कहाँ पे जाएगा, एक आउटपुट डिवाइस में जाएगा। मीन्स यहाँ पे देखते हैं, and gives the result that is output, right. Means cabinet हमारा क्या करेगा, यहाँ से रिजल्ट लेके एक आउटपुट डिवाइस को हमारा रिजल्ट शो कराएगा। Computer की एक ड्यूटी और बनती है, जो भी Computer कैलकुलेशंस करता है उसको वो अपने भविष्य के लिए, फ्यूचर के लिए स्टोर या सेव करके रख सकता है, राइट। मीन्स एक बार दोबारा Computer डेफिनेशन आप पढ़ना चाहो तो मीन्स Computer एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है that takes raw data is input from user, means जो यूज़र से डेटा ले रहा है उस डेटा को प्रोसेस करेगा, प्रोसेस करने के बाद उस डेटा को हमारा एक आउटपुट डिवाइस में देगा, और जो डेटा वो प्रोसेस कर रहा है उस डेटा को फ्यूचर यूज़ के लिए सेव भी कर सकता है, राइट। आई थिंक आपको डेफिनेशन क्लियर हो गई होगी। इसमें हमारे पास एक पॉइंट ये बनता है कि यहाँ पे एक टर्म हमने यूज़ किया दैट इज़ इलेक्ट्रॉनिक। अगर हम बात करें, हमारे पास दो सेक्टर्स होते हैं, एक होता है इलेक्ट्रॉनिक और एक होता है इलेक्ट्रिकल। इन दोनों में क्या डिफरेंस है?
मीन्स थोड़ा सा इम्पॉर्टेंट हो जाता है ये। अगर हम इलेक्ट्रॉनिक की बात करें, इलेक्ट्रॉनिक एक, एक ऐसी कैटेगरी है जो कि एक लो वोल्टेज पे काम करती है। आई थिंक आपको वोल्टेज के बारे में थोड़ी सी नॉलेज होगी। मीन्स जो एक लो वोल्टेज पे काम करती है, लेकिन जो इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस होते हैं वो हमेशा हमारी हाई वोल्टेज पे काम करती है। हाई वोल्टेज मतलब जैसे कि आपके घर में फ़ैन है या आपके घर में वॉशिंग मशीन है या माइक्रोवेव है, मीन्स ये सारे के सारे लगभग 240 240 वोल्ट्स पे काम करते हैं या इससे ज़्यादा या इसके आसपास में काम करते हैं। लेकिन जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है वो मैक्सिमम हमारा 24 या 12 वोल्ट तक काम करता है, लेकिन जो आज की डेट में हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं वो 5 से 9 वोल्ट के बीच में काम आराम से कर लेते हैं। मीन्स हमारा एकमात्र इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस का लक्ष्य होता है, मीन्स एक उसका लक्ष्य है कि हम कम से कम पावर का इस्तेमाल करके अपने कंप्यूटर्स को या किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को इस्तेमाल में ले पाएँ, राइट। आई थिंक आपको डेफिनेशन क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट चलते हैं, दैट इज़ नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास। कंप्यूटर्स में ही हमारे पास एक नेक्स्ट टॉपिक आता है, दैट इज़ जो Computer हमारे पास है उसकी फुल फॉर्म क्या है। जैसे कि हर एक आपका कुछ नाम है तो उसका कुछ ना कुछ मीनिंग होगा, ऐसे ही Computer का कुछ ना कुछ हमारा एक मीनिंग निकल के आता है। हम देखते हैं कंप्यूटर्स में that means commonly operating machine particularly used for, ये तीन सेक्टर्स में मेनली यूज़ होता है, वैसे बहुत सारे सेक्टर्स में यूज़ होता है आज के डेट में, दैट इज़ ट्रेनिंग या ट्रेड, एजुकेशन या रिसर्च। वैसे अगर हम बात करें, Computer एक ऐसा ही डिवाइस है, कॉमनली ऑपरेटिंग एक मशीन हमारे पास है जो किस किस जगह पे यूज़ हो रही है, ट्रेनिंग के लिए भी यूज़ हो रही है, या हम चाहें तो यहाँ पे ट्रेड भी लिख सकते हैं, वो हमारे एजुकेशन में मीन्स यूज़ होती है या हमारा रिसर्च में भी यूज़ हो जाती है। मीन्स एजुकेशन की बात करें, जैसे कि अभी आप एक BASIC COMPUTER COURSE कर रहे हो जो कि एक कंप्यूटर्स के थ्रू ही आपको पढ़ाया जा रहा है। मीन्स एजुकेशन सेक्टर में भी आज के डेट में Computer का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। अगर हम रिसर्च की बात करें, रिसर्च का मतलब क्या है, मीन्स नॉर्मली अगर हम रिसर्च वर्ड को लिखें तो रिसर्च वर्ड को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, that is research, right. Means जो चीज़ हम ऑलरेडी एक बार खोज चुके हैं उसी में से कोई नई चीज़ निकालना, उसी को हम रिसर्च बोलते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल आज से 10 साल पहले जो हमारे मोबाइल फ़ोन्स थे वो थोड़े बल्की थे या छोटे थे या उसमें टच स्क्रीन नहीं था, मीन्स उसमें टच स्क्रीन का फीचर नहीं था। जब हमारे रिसर्चर्स ने इस पर्टिकुलर टॉपिक पे कुछ रिसर्च किया होगा तभी हमारे पास कोई नया इन्वेंशन निकल के आया, राइट। मीन्स जो वो सारे के सारे रिसर्चेस वो कर रहे हैं हमारे पास, हम, हमारे साइंटिस्ट या रिसर्चर्स, वो सारे के सारे कंप्यूटर्स के थ्रू ही रिसर्च को कंप्लीट कर पाते हैं, राइट। आई थिंक आपको समझ आया होगा। नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास Principle of Computers। जैसे कि मैंने आपको डेफिनेशन में बताया था कि Computer हमेशा कीबोर्ड माउस से कुछ डेटा लेके हमारे पास कैबिनेट को देता है, that is CPU को देता है, और सीपीयू ही हमारा उसको आउटपुट में कन्वर्ट करके, रिजल्ट में कन्वर्ट करके हमारे आउटपुट डिवाइस में देता है। एक बार देखते हैं इस प्रोसेस को कैसे चलता है। जो भी हमारे पास डेटा या इंस्ट्रक्शंस होगा, मीन सबसे पहले कुछ डेटा, उसके साथ साथ इंस्ट्रक्शन, जैसे कि हमारे यहाँ पे पास डेटा फाइव और फोर एक डेटा है, उसके साथ एक इंस्ट्रक्शन हम पास कर रहे हैं, दैट इज़ एडिशन। इन दोनों को हम पास करेंगे, वो एक इनपुट डिवाइस के थ्रू हमारे पास एक प्रोसेसिंग के लिए कैबिनेट के पास जाएगा, राइट। कैबिनेट या सीपीयू उसको प्रोसेस करेगा, means in short CPU process करेगा जो भी उसके इंस्ट्रक्शंस के बेसिस पे, और उस प्रोसेस्ड डेटा को, दैट इज़ इंफॉर्मेशन को हमारे पास एक आउटपुट के फॉर्म में लेके आके आउटपुट डिवाइस को देगा। अब वो उस सीपीयू की ड्यूटी बनती है, सीपीयू अगर हम कराना चाहते हैं उस डेटा को सेव, तो हम उस डेटा को, प्रोसेस्ड डेटा को फ्यूचर इस्तेमाल के लिए सेव करा सकते हैं, that is my processed data. Simple C definition पे ही हमारे Computer का सिद्धांत पूरा का पूरा निर्भर करता है। अगर आपको डेफिनेशन समझ आई होगी तो आपको Computer का सिद्धांत भी ईजिली समझ आ जाएगा, राइट। नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। सिंपल सी चीज़ हम पहले भी कवर कर चुके हैं इसको, मीन्स Computer के कंपोनेंट्स हमारे पास क्या क्या हैं, Computer किस किस पार्ट से मिलके बना है। जैसे कि आपको एक पार्ट अभी स्क्रीन पे दिख ही रहा है, दैट इज़ कैबिनेट। कैबिनेट के अंदर बहुत सारे सब पार्ट्स होते हैं, दैट इज़ हार्डवेयर होता है, लेकिन हम उसमें बात नहीं करेंगे अभी। अभी हम सिंपल मोटे मोटे कंपोनेंट्स पर बात कर रहे हैं। जैसे कि हमारे पास बेसिक अभी फोर कंपोनेंट्स हैं, cabinet, keyboard, monitor and last one is mouse. Means basic यही हमारे पास एक बिल्डिंग ब्लॉक्स होता है जिसके थ्रू हमारा Computer काम करता है। या हमारे पास एक और इसमें मीन्स डिवाइस रहता है, दैट इज़ जिसको हम बोलते हैं यूपीएस, जो हमारे पास पावर सप्लाई करता है कंप्यूटर्स को, राइट। अगर हम बात करें माउस, हमेशा जो माउस की वायर होगी वो हमेशा कैबिनेट के साथ जुड़ी होगी, मीन्स कैबिनेट के पास जाएगी वायर। जो कीबोर्ड से एक वायर निकलेगी वो हमेशा ही कैबिनेट के पास जाएगी, राइट। मीन्स जो कैबिनेट होगा वो कीबोर्ड को पावर सप्लाई करेगा, मीन्स जो करंट देगा वो कैबिनेट ही देगा कीबोर्ड को। सिमिलरली कैबिनेट ही माउस को पावर सप्लाई करेगा। हम माउस या कीबोर्ड को डायरेक्टली किसी भी पावर सप्लाई में नहीं लगाते, वो जो भी करंट लेंगे या पावर सप्लाई लेंगे हमेशा अपने कैबिनेट से ही मीन्स पावर सप्लाई को लेंगे। अगर हम मॉनिटर की बात करें या कैबिनेट की बात करें, कैबिनेट कहाँ से पावर सप्लाई ले रहा है? कैबिनेट के पास एक पावर सप्लाई हमेशा यूपीएस के थ्रू आएगा। मीन्स एक power supply uninterrupted power supply के थ्रू, एक डिवाइस के थ्रू, जिसको इन शॉर्ट सिंपल टर्म्स में हम इन्वर्टर भी बोल सकते हैं। इन्वर्टर के टर्म्स में बोलना चाहो अगर समझना चाहो, या यूपीएस भी आई थिंक सबको समझ आता होगा। अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई मीन्स जो लाइट जाने पे भी हमारे कंप्यूटर्स को पावर सप्लाई देती रहे, राइट। मीन्स जो कैबिनेट होगा वो सारी की सारी पावर सप्लाई कहाँ से लेगा? हमारा यूपीएस से लेगा। मॉनिटर से एक वायर हमारे पास ज़रूर आएगी कैबिनेट के पास, जो कि हमारे पास डिस्प्ले, जो भी हमारे ग्राफिक्स हमारे मॉनिटर में दिखने चाहिए वो सारे के सारे इस केबल के थ्रू आएगी, दैट इज़ डिस्प्ले इस केबल के थ्रू आएगी। मॉनिटर के पास एक वायर अलग से भी होगी जो हमारी यूपीएस से जुड़ी होगी, राइट। मीन्स मॉनिटर अपनी पावर सप्लाई अलग से लेगा, कैबिनेट अपनी पावर सप्लाई अलग से लेगा, लेकिन जो माउस हो गया वो पावर सप्लाई कहाँ से लेता है? कैबिनेट से लेता है। जो कीबोर्ड हो गया वो पावर सप्लाई कहाँ से लेगा? कैबिनेट से लेगा। अगर आप कोई और भी डिवाइस इसमें इंक्लूड करते हो, जैसे कि हमारे पास पेन ड्राइव्स होते हैं, हार्ड ड्राइव्स होते हैं, वो सारे सारे पावर सप्लाई कहाँ से लेते हैं? कैबिनेट के थ्रू ही लेंगे, राइट। इसके अंदर बहुत सारे डिवाइसेस होते हैं जहाँ से हमारी पावर सप्लाई आती है, लेकिन जो अंदर की बात है, इसके मीन्स कैबिनेट के सब पार्ट्स की बात है, वो हम आगे लेक्चर्स में देखेंगे। आई थिंक आपको समझ आया होगा, राइट। मीन्स हमने स्टार्टिंग से ही तीन टॉपिक पे बात की है। हमारे पास इनपुट क्या है, प्रोसेस क्या है और आउटपुट क्या है। आई थिंक आपको समझ आ गया होगा इनपुट क्या है। कोई भी डेटा जो Computer को हम फीड करा रहे हैं, लेकिन फिर भी एक बार डेफिनेशन देख लेते हैं। Input is a raw information, information जो भी हम जैसे फाइव प्लस फोर हम दे रहे थे Computer को, entered into a computer from input devices. जैसे हमने कीबोर्ड से कोई भी डेटा इनपुट किया कंप्यूटर्स को, उसको हम एज अ इनपुट बोल रहे हैं, उसको एज अ डेटा बोल रहे हैं। It is a collection of letters, mean जो भी हम डेटा देते हैं यूज Computer को, या तो वो लेटर्स की फॉर्म में हो सकता है, या नंबर्स की फॉर्म में हो सकता है, या कोई इमेज भी हमारे पास वो हो सकती है, या कोई ऑडियो फाइल भी हमारे पास हो सकती है। कंप्यूटर्स की ड्यूटी बनती है कि जो भी हम डेटा उसको फीड करा रहे हैं वो उसको प्रोसेस करेगा। Means process in in short, जैसे कि हमने फाइव प्लस फोर दिया तो Computer की ड्यूटी बनती है फाइव प्लस फोर दोनों को एडिशन करके एक टर्मिनोलॉजी पे वो आंसर लेके आए, जिसको हम रिजल्ट भी बोलते हैं। Means process is the operation of data as per given instructions. Means जैसे कि हमने इंस्ट्रक्शन यहाँ पे प्लस दिया तो मीन्स इसी इंस्ट्रक्शन के बेसिस पे उसने हमें एक आंसर, एक रिजल्ट कैलकुलेट करके नाइन लेके आया।
It is totally internal process of computer system. Means computer इसको कैसे कैलकुलेट कर रहा है वो सारा सारा एक इंटरनल प्रोसेस होता है Computer का, जो हम फर्दर लेक्चर्स में इंक्लूड करेंगे। लास्ट हमारे पास इसमें पार्ट है दैट इज़ आउटपुट। जैसे हमारे पास दो पार्ट्स कवर अप हुए, इनपुट हमने यूज़र से कुछ इनपुट लिया, Computer ने प्रोसेस किया, तो Computer की ही ड्यूटी बनती है कि हमें अब आंसर वो दिखाएगा। Means output is a processed data जो यहाँ से प्रोसेस होके आया है, given by the computer after data processing. Means processing के स्टेप के बाद जो हमारे पास डेटा आ रहा है उसी को हम आउटपुट बोलते हैं। Output is also called as result, जैसे हमने पहले ही बताया। We can save this result in the storage devices for future use. Means अगर हम चाहते हैं इस रिजल्ट को या इस आउटपुट को हम अपने भविष्य के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आई थिंक आपको तीनों कंपोनेंट, तीनों एक टर्मिनोलॉजी समझ आई होंगी, जिसको हम बार-बार अपने BASIC COMPUTER COURSE में इस्तेमाल करने वाले हैं। तो आपको इन तीनों के बारे में कुछ आइडिया या फुली आइडिया होना चाहिए। आई थिंक आपको समझ आया होगा। आगे देखते हैं। Thank you guys for this first session on basic computers, that is introduction to computers. आज हमने जो topics कवर किए हैं, हमने टॉपिक कौन-कौन से कवर किए हैं आज, दैट इज़ कंप्यूटर्स क्या है, Computer का सिद्धांत क्या है और कंप्यूटर्स के कंपोनेंट क्या क्या हैं। आई थिंक आपको सारी चीज़ें समझ आई होंगी। अगर फिर भी आपको कोई डाउट रहता है लेक्चर्स में तो आप पूछ सकते हैं। Thank you guys.